हेलो गाइस, मेरा नाम है रवि, स्टडी ग्लो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कल रामनवमी थी और कल हमने देखा कि अयोध्या में कुछ अलग हुआ, कुछ चमत्कार की तरह हुआ। अगर आप ये देखेंगे जो पिक्चर है, आप देख सकते हैं कि सीधा जो सूर्य की रोशनी है वो हमारे भगवान रामलला के माथे पे है, जहां पे हम लगाते हैं तिलक। तो तिलक तो दोस्तों लगाया जाता है, लेकिन ये जो Surya tilak था कुछ अलग था, कुछ अनोखा था, जिसे पूरी दुनिया ने देखा। लेकिन दोस्तों ये जो Surya tilak है ये एक तरीके से साइंटिफिकली डिजाइन किया गया है ताकि हर बार जो रामनवमी आए उसमें भगवान, हमारे जो भगवान हैं, इनका Surya tilak हो। दोस्तों एक चीज़ मैं शुरू करूं, मैं आपको बताऊं, मैं एक चीज़ आपको बताता हूं। जो फ-, मैंने दो साइंटिस्टों को देखा है, एक भारत के जो वैज्ञानिक हैं और बाहर के जो वैज्ञानिक हैं। भारत के जो वैज्ञानिक हैं आस्था से लबालब होते हैं, हर वैज्ञानिक आस्था से लबालब होते हैं और इन सब चीज़ों में वो बढ़ चढ़ के भाग लेते हैं, ठीक है। और ख़ास करके उन्होंने साइंस की दुनिया में नहीं बल्कि हमारे भगवान राम के लिए भी बढ़ चढ़ के भाग लिया और बहुत ही मन से, हम कह सकते हैं कि दिल से यहाँ पे उन्होंने काम किया है। और इसी वजह से हम देख सकते हैं दोस्तों, ये जो Surya tilak था लोगों ने देखा। दोस्तों ये चीज़ आपने और देखा होगा कि जब भगवान राम की मूर्ति अयोध्या के अंदर लगाई गई थी तो उसके पहले, अ, मूर्ति कुछ अलग तरीके से दिख रही थी, मतलब प्यारी थी, अच्छी थी, लेकिन अंदर आने के बाद हमने देखा होगा कि जैसे सब कुछ बदल सा गया हो, ठीक है। लोगों ने ये फील किया, लोगों ने ये देखा, ठीक है। और यहाँ भी अगर आप देखेंगे ऐसा लगता है कि जैसे सच में भगवान राम यहाँ पे आ गए हों। अब दोस्तों हम समझते हैं कि इसके पीछे जो साइंस है वो क्या है, और ये भी हम समझेंगे आखिर ये साइंस इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। आपको समझ में आएगा ये साइंस ज़्यादा है नहीं, नॉर्मल सा छोटा सा मैकेनिज्म है, लेकिन इससे क्या होगा, इससे ये होगा दोस्तों ये कई हज़ार सालों तक ऐसी बनी रहेगी, क्योंकि जब ये कई हज़ार सालों तक बनी रहेगी और आने वाले वक्त में जब पीढ़ियाँ इसको देखेंगी तब वो समझेंगी कि किस तरीके से उस वक्त पे ऐसे डिजाइन किया गया था, कितना काम लोगों ने किया था, उनको ये समझ में आएगा। तो दोस्तों ये जो तिलक था, हम कह सकते हैं जो Surya tilak था वो लगभग अट्ठावन एम एम के आसपास ये था, लंबा था। हम कह सकते हैं कि ये जो टाइम था, टोटल टाइम था दोस्तों, ये साढ़े तीन मिनट के आसपास था। और हम जो फुल एलिमिनेशन था इसमें, मतलब ल-, अरे पूरी तरीके से जो तिलक लगा हुआ था वो दो मिनट तक यहाँ पे चमकता हुआ हमें दिखा था। जैसे कोई चीज़ दोस्तों होती है कि शुरू में जब आती है लाइट तो हल्की हल्की आती है, फिर कुछ टाइम के लिए कंप्लीट लाइट होती है, ठीक है, उसके बाद धीरे धीरे वो कम हो जाती है जब सन अपनी डायरेक्शन यहाँ पे बदलता है। तो यहाँ पे दो मिनट तक यहाँ पे हमको फुल जो राज, जो Surya tilak था हमको देखने के लिए यहाँ पे मिला था। अब दोस्तों आपको पता है कि अंदर जाके हर कोई नहीं देख सकता है, लेकिन ये मोमेंट हर कोई देखे, इसके लिए गवर्नमेंट ने भी क्या किया था, काफ़ी ज़्यादा इंतजाम किया था। लगभग पचास से ज़्यादा एलईडी वहाँ पे लगाई गई थी और लगभग सौ एलईडी जो लगाई गई थी वो ट्रस्ट के द्वारा लगाई थी, यानी कि कोई, अ, कोई दान कर रहा है, कोई पैसे दे रहा है, ठीक है, उन ट्रस्ट के द्वारा यहाँ पे पैसे, यहाँ पे ये लगाया गया था ताकि हर कोई यहाँ पे देख सके। अब दोस्तों यहाँ पे जो मैकेनिज्म की मैं बात कर रहा हूँ, ये मैकेनिज्म बिना किसी इलेक्ट्रिसिटी के ये काम करता है।
और इसमें कोई अलग से एनर्जी नहीं दी गई है, यानी कि ये ऐसा नहीं है कि इसमें कोई रिसोर्स दिया गया, बैटरी लगाई गई है, ये टोटल नेचुरल है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये थर्ड फ्लोर पे इसका जो मैकेनिज्म है यहाँ पे लगाया गया है। दोस्तों जो टोटल नेचुरल की बात यहाँ पे हो रही है, एक तरीके से ये पाइप सिस्टम है। पाइप सिस्टम की वजह से क्या होता है कि जो रोशनी होती है वो आपस में रिफ्लेक्ट होकर यहाँ तक पहुँचती है। अब दोस्तों आप सवाल करेंगे क्या ये हर साल ऐसे होगा, इसी डेट को होगा? देखिए दोस्तों इसी डेट को नहीं होगा। यहाँ पे जो रामनवमी है, जैसे त्यौहार हमारे होते हैं, वो हमारे जो कैलेंडर होते हैं, जो हमारे प्राचीन कैलेंडर है, उनके हिसाब से ये डेट तय किया जाता है, यानी कि नक्षत्रों को देख के ये दिन को तय किया जाता है, ठीक है। तो वो डेट थोड़ा सा डिफरेंस होता है, मतलब हम कह सकते हैं कि जो आज का डेट था, ये डेट आने में 19 साल लगेंगे, 19 साल बाद दोबारा ये डेट आएगा, तो यानी हर बार थोड़ा सा डेट डिफरेंस होगा, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी जो मैकेनिज्म है वो काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ दोस्तों, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि ये जो थर्ड फ्लोर है हमारा, यहीं पे ये पूरा सिस्टम लगा हुआ है और यहीं थर्ड फ्लोर से ये रोशनी आती है और यहाँ से इसके अंदर जाता है। अगर हम रियल मंदिर की बात करें, अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों ये जो लाइट इधर से आती है, नीचे जाती है और सीधा जो भगवान राम है उन तक ये पहुँचती है। अब दोस्तों सवाल उठता है कि आखिर इस मैकेनिज्म को किसने बनाया था? तो हम बात करें दोस्तों इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स, ठीक है, जो कि बेंगलुरु में है, उन्हीं के अंदर में कंपनी है जिसका नाम है ऑप्टिका, इन्होंने ही बनाया था। दोस्तों आपने ये भी देखा होगा जैसे जब कोई रॉकेट लॉन्च होता है, कोई पेलोड लॉन्च होता है, जैसे आदित्य एल वन लॉन्च हुआ था, उसमें बहुत सारे मिरर लगे थे, लेंसेज लगे थे। तो ये लेंसेज जो, जो यूनिवर्सिटी होती है यही बनाती है, क्योंकि हाई रिसर्च बेस्ड जो लेंसेज होते हैं, ठीक है। जैसे उसमें हमने ये भी देखा कई लेयर में लेंसेज थे, तो ये सारा कुछ जो ऑप्टिका कंपनी है यही लोग यहाँ पे काम करते हैं, क्योंकि ये लोग ज़्यादातर ब्रह्मांड के बारे में निरीक्षण करते रहते हैं, तो लेंस के बारे में ज़्यादा जानकारी इन्हें ही होती है। और दोस्तों इसका जो मैकेनिज्म डिजाइन किया गया था, यानी जो साइंस डिजाइन किया गया था, वो आई I T Roorkee के द्वारा यहाँ पे डिजाइन किया गया, किया गया था। अब दोस्तों बात होती होती है कि आखिर Surya tilak ही क्यों? तिलक तो हम लगाते हैं तो भगवान राम को Surya tilak क्यों? तो दोस्तों आपने सुना होगा, जब आपने रामायण भी देखा होगा, पढ़ते भी होंगे, तो एक चीज़ कही जाती है जो भगवान राम थे वो सूर्यवंशी थे, यानी कि हम कह सकते हैं कि जो इक्ष्वाकु पीढ़ी, जो पीढ़ी है, ठीक है, उसी से ये आते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पे Surya tilak इनको लगाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब दोस्तों थोड़ा सा साइंस को समझते हैं कि साइंस कैसे काम करता है। यहाँ पे जैसे मैंने बताया था कि ये पाइप के थ्रू काम करता है, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि यहाँ पे पाइप है और इसी पाइप के थ्रू यहाँ पे जो लाइट है ये ट्रेवल करता है। आप कल्पना करिए, अगर आप समझिए कि अगर मैं यहाँ पे पानी भी डालूँ तो ये पानी आप धीरे धीरे आप देखेंगे यहाँ तक जाता है, <clears throat> लेकिन वो पाइप के थ्रू जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि ये एक ऐसी पाइप बनाई गई है जो कि बहुत सारे लेंस से मिलकर बना है, बहुत सारे मिरर से मिलकर बना है, और वही मिरर लेंस क्या करते हैं, जो भगवान राम है उन, उन तक ये लेके जाते हैं। दोस्तों मैंने एक चीज़ बताई थी कि जब, जब भी ये रामनवमी के दिन आएगा तो ये तिलक वहाँ पे जाएगा। तो ये कैसे जाएगा, यहाँ पे बहुत सारे गियर लगे हैं। गियर की वजह से क्या होता है कि वो क्या करते हैं, लाइट के हिसाब से अपनी पोजीशन चेंज कर लेते हैं, जिसकी वजह से लाइट आराम से अंदर इंटर कर जाती है।
दोस्तों आपने एक ये भी देखा होगा जो सोलर पैनल होते हैं, कुछ सोलर पैनल ऐसे होते हैं जो जो रोटेट करते रहते हैं, यानी कि सन जिस तरफ जाएगा वो रोटेट करते हैं, वो सारे भी इन्हीं मैकेनिज्म पे यहाँ पे काम करते हैं, ठीक है। तो उन्हीं मैकेनिज्म का यहाँ पे यूज किया गया है कि लाइट अगर सन अपना थोड़ा सा भी जगह चेंज करेगा उसके बावजूद भी ये जो सोर्स है, ये सोर्स क्या करेगा, लाइट को यहाँ पे लेके जाएगा और अंदर भगवान राम तक ये लेके जाएगा। थोड़ा दोस्तों इसको हम और डिटेल में समझ लेते हैं। अब दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लगभग चार लेंस और चार मिरर यहाँ पे लगाए गए हैं और गियर भी इसके अंदर लगाया गया है। तो आप देख सकते हैं ये जो है ये लेंस है, मिरर है, लेंस है, मिरर है, ये सब कुछ यहाँ पे लगा है। ये मिरर है, ठीक है, जहाँ कोने कोने पे मिरर है। मिरर क्या करते हैं, लाइट को रिफ्लेक्ट कर देते हैं इस दिशा में, ठीक है। और लेंस क्या करते हैं, लाइट को लगातार कन्वर्ज करते रहते हैं, कन्वर्ट कन्वर्ज करते हैं ताकि क्या हो, लाइट डिफ्लेक्ट ना हो। और इस तरीके से यहाँ आने के बाद यहाँ सामने भगवान की मूर्ति लगी है और यहीं से लाइट निकलती है, उनके माथे तक यहाँ पे जाती है, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैकेनिज्म यहाँ पे डिजाइन किया गया है, पूरा डायरेक्शन हर एक चीज़ यहाँ पे डिजाइन किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, इसको आप आसान भाषा में समझते हैं कि कैसे ये डिजाइन किया गया है। अब दोस्तों अगर आप देखेंगे ये सूरज है, सूरज क्या करता है, अपनी रोशनी निकालता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे रिफ्लेक्टर लगा हुआ है, इसको हम सोर्स कह सकते हैं, ठीक है। ये रिफ्लेक्टर क्या करता है, सन की लाइट को आने के बाद यहाँ पे ये क्या करेगा, ये लाइट को यहाँ पे रिफ्लेक्ट करेगा। अब ये जैसे ही रिफ्लेक्ट होंगी ये पाइप के अंदर चली जाएंगी, जो पाइप हमने बताया जो ब्रास का बना हुआ है। ब्रास का इसलिए बना दोस्तों क्योंकि हमें हाई करोजन लेस मटेरियल चाहिए ताकि लंबे वक्त तक ये क्या हो, बना रहे, ठीक है। क्योंकि मंदिर भी इसीलिए बनाया गया क्योंकि कई हज़ार साल तक ये जिंदा रहे, ठीक है, बना रहे, ख़राब ना हो, ताकि आने वाले वक्त में पीढ़ियाँ इसको याद रखें। तो सिस्टम भी ऐसा बना होना चाहिए ताकि ये ख़राब ना हो, ठीक है। अगर करोजन लगने लगेगा तो ये ख़राब हो जाएंगे। तो यहाँ से रिसोर्स से जो लाइट जाते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे लेंस लगा है, लेंस क्या करता है, इसको कन्वर्ज कर रहा है यहाँ पे। और फिर यहाँ पे आगे देखेंगे आप, ठीक है, यहाँ पे मिरर लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ भी मिरर लगा हुआ है, आगे फिर लेंस लगा हुआ है, ये लेंस क्या करता है, इसको कन्वर्ज करता है, ठीक है, यहाँ भी लेंस है, ठीक है, यहाँ मिरर फिर से डिफ्लेक्ट होता है। और इस तरीके से आप देखेंगे ये लाइट यहाँ तक जाती है। तो दोस्तों देखा कि किस तरीके से जो हमारे वैज्ञानिक है इसमें बहुत ही उत्साहित होकर हिस्सा लेते हैं। दोस्तों एक चीज़ और भी है, जो सूर्यवंशी, जैसे कहते हैं ना भगवान सूर्यवंशी हैं, ठीक है, इनको ये भी कहा जाता है कि ये विष्णु के अवतार हैं, ठीक है। तो सूर्य का मतलब दोस्तों यही है कि एनर्जी, ठीक है, मतलब हर चीज़ की, हर चीज़ को जीवन देना। तो भगवान राम भी जब ये अवतार होते हैं तो ये हर चीज़ को जीवन देते हैं, हर चीज़ की सुरक्षा करते हैं। इसीलिए दोस्तों, ठीक है, खुद सूर्य इनके अंदर से निकल के आते हैं, तो सूर्य का तो फर्ज बनता ही है भगवान राम का तिलक करना। तो दोस्तों ये छोटा सा लेक्चर था, अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.